हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर नज़र, आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं स्किन की ऐसी कॉम्प्लिकेटेड बीमारी के बारे में जो बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है और जो इससे परेशान हो जाता है तो वो बीमारी जल्दी सही नहीं होती है। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं psoriasis के बारे में। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि psoriasis क्या होता है, इस बीमारी में क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं और ये कितने तरीके का होता है, कितने टाइप्स का होता है और ये किन लोगों को हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि psoriasis है क्या। दोस्तों, psoriasis जो है ये ऑटो इम्यून डिजीज़ होती है और ये क्रोनिक इन्फ्लामेशन होता है स्किन का, मतलब ये स्किन की ये पुरानी बीमारी जिसमें इन्फेक्शन हो जाता है। और ये psoriasis है ये हमारे नेल्स को भी इन्वॉल्व कर सकता है और ये हमारे जोड़ों को भी इन्वॉल्व कर सकता है। तो इसके बाद अब हम समझते हैं इसके सिम्टम्स क्या-क्या होते हैं। दोस्तों, जहाँ पे भी psoriasis होता है वहाँ की जो स्किन है वो रेड कलर की हो जाती है और लाल हो जाती है और वहाँ की स्किन मोटी हो जाती है। ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे कारण है। उसका कारण क्या है कि जो हमारी स्किन है जब डेड हो जाती है उसके बाद वहाँ पे नई स्किन आ जाती है और इस पूरी प्रक्रिया में कम से कम 40 से 60 दिन, 50 दिन, 60 दिन ऐसे लगता है और धीरे-धीरे करके जो हमारी जो डेड स्किन है वो निकल जाती है और वहाँ पे नई स्किन आ जाती है और हमें पता नहीं चलता है। लेकिन जब हमें psoriasis हो जाता है तो होता क्या है कि उस जगह पे स्किन बनने की जो रेट है, जो दर है, वो बढ़ जाता है और वहाँ पे क्या होता है कि स्किन जल्दी जल्दी बनने लगती है। अब होगा क्या, इसकी वजह से वहाँ पे ब्लड सप्लाई बढ़ जाएगी और जब ब्लड सप्लाई बढ़ जाती है तो क्या होता है, वहाँ की स्किन लाल हो जाती है और स्किन वहाँ की मोटी हो जाती है। और इसके खास सिम्टम होता है psoriasis का कि उसके ऊपर जो पपड़ी होगी वो सिल्वर वाइट कलर की होगी और इसमें वाइट पाउडर जैसा झड़ता है। जब भी आप खुजली करेंगे तो आपको जो है पाउडर की जैसा उसमें झड़ेगा। जब ये सिम्टम ज़्यादा हो जाता है या जिनको psoriasis लंबे समय से होता है तो जब वो सो करके उठते हैं तो उनको बिस्तर में भी जो पपड़ी गिरती है वो भी उसमें दिखते हैं। psoriasis जो बीमारी होती है वो किसी भी एज में हो सकती है। ये बच्चों को भी हो सकती है, एडल्ट एज को भी हो सकती है और जो है ओल्ड एज में भी हो सकती है। लेकिन जो कॉमनली देखा गया है ये एडल्ट एज में ज़्यादा होती है। ये दोनों, चाहे मेल हो चाहे फीमेल, दोनों लोगों को बराबर से हो सकती है। मतलब मेल को भी ये बीमारी हो सकती है और फीमेल को भी हो सकती है। तो जैसे कि मैंने शुरुआत में बताया कि psoriasis का जो असर है वो आपके नेल्स में भी हो सकता है और आपके जोड़ों में भी हो सकता है। जब इसका असर नेल्स में होता है तो क्या होता है, नेल्स जो है टूटे फूटे हो जाते हैं, टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं, नेल्स मोटे हो जाते हैं और जो है नेल्स के ऊपर जो है गड्ढे हो जाते हैं जिसको हम लोग पिटिंग नेल्स बोलते हैं। और जो नेल प्लेट के नीचे जो नेल बेड होता है, इन दोनों का स्पेस जो है वो बढ़ जाता है।
इसका जो असर है psoriasis का वो आपके जोड़ों में भी हो सकता है। सबसे पहले ये स्मॉल जॉइंट पे असर करता है और उसके बाद ये लार्ज जॉइंट को भी असर करता है। कभी-कभी किसी-किसी केस में ऐसा भी होता है कि पहले लार्ज जॉइंट को असर करता है और उसके बाद जो है स्मॉल जॉइंट को असर करता है। इसको हम लोग जो है सोरियाटिक अर्थराइटिस बोलते हैं। जब भी psoriasis होता है तो इसके कुछ कॉमन साइट्स हैं, मतलब जो psoriasis है कहाँ कहाँ पे सबसे ज़्यादा इसके सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। तो सबसे जो कॉमन साइट है जहाँ पे psoriasis शुरुआत होता है वो होता है हमारी एल्बो। एल्बो में हो सकता है, नी में हो सकता है, लेग में हो सकता है, आर्म में हो सकता है और जो है पीठ के या कमर के निचले हिस्से में हो सकता है और ये पूरे पीठ में भी हो सकता है। कुछ केस में ऐसा भी होता है कि ये सर पे भी हो सकता है। अब हम बात करते हैं कि इसके फैक्टर क्या है, क्या है, क्या क्या फैक्टर है जिनकी वजह से psoriasis किसी को हो सकता है। दोस्तों, इसका कोई भी कोई फिक्स या श्योर फैक्टर नहीं है कि इसकी वजह से ही हो जाता है, लेकिन कुछ फैक्टर ऐसे हैं जो इसमें इन्वॉल्व हैं। जैसे एक होता है जेनेटिक फैक्टर। मैं आपको बता दूं कि अबाउट थर्टी परसेंट जो केस हैं psoriasis के उनको होता है जिनके फैमिली हिस्ट्री में psoriasis होती है। मतलब अगर किसी के जीन में ये बीमारी है तो उसको जो है ज़िंदगी में कभी ना कभी हो सकता है। और दूसरे ऐसे लोग जिनका किसी भी कारणवश उनका इम्यून सिस्टम वीक हो जाए, इम्यून सिस्टम किसी भी वजह से वीक हो जाए, चाहे उनको कोई बीमारी हो जाए या उनको जो है शुगर हो जाए या बीपी हो जाए या किसी और अन्य वजह से अगर उनका इम्यून सिस्टम वीक होता है तो इसकी वजह से भी हो सकता है। कुछ लोगों को मैंने देखा है कि वो अल्कोहल और स्मोकिंग ज़्यादा करते हैं। अब होगा क्या, इसको करने से उनकी भी इम्यूनिटी जो है वीक होती है और ऐसे लोगों को देखा गया कि psoriasis होने के चांस ज़्यादा होते हैं। और जिन लोगों को psoriasis होता है और उनका इलाज चल रहा होता है, अगर वो ये चीज़ें कंटिन्यू करते हैं, मतलब अल्कोहल भी ले रहे हैं और स्मोकिंग भी कर रहे हैं, तो फिर उनका केस जो है जल्दी सही नहीं होता है और उनका केस जो है लंबे समय तक चलता है। एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो इसके लिए जिम्मेदार है, वो है स्ट्रेस। अक्सर हम लोग इस चीज़ को नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन मैंने देखा है कि आप जितने भी केस देखें psoriasis के, अगर उनकी आप हिस्ट्री पे जाते हैं, उनकी बैक हिस्ट्री पे जाते हैं, तो ये दिखाई देता है कि पेशेंट जो है लंबे समय तक स्ट्रेस में रहा है, उसको कोई ना कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम रही है और वो उससे लंबे समय से जूझ रहा होता है। तो ऐसे लोगों को भी जो है psoriasis होने के चांस ज़्यादा होते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि psoriasis के टाइप्स क्या-क्या हैं, मतलब इसके इरप्शन के आधार पे इसको टाइप्स में बांटा गया है। तो पहला जो टाइप्स है इसका प्लाक psoriasis. प्लाक psoriasis में क्या होता है कि इसके जो इरप्शन होते हैं वो बड़े-बड़े होते हैं, चौड़े आकार के होते हैं। इसमें भी जो स्किन है वो मोटी होती है और जो इसका कॉमन टाइप है ये लगभग हर जगह पाया जाता है। और इसका जो मोस्टली जो इसके सिम्टम्स पाए जाएंगे, जो इसके इरप्शन पाए जाएंगे, वो जो है आपके जो है कमर के निचले हिस्से में पाए जाएंगे। दूसरा एक टाइप्स होता है जिसको हम बोलते हैं गटेट psoriasis. गटेट psoriasis में क्या होगा कि इसका जो इरप्शन होगा वो छोटे-छोटे होगा, छोटा-छोटा होगा, लेकिन होगा क्या ये कि ये काफ़ी जगह पे फैला होगा। जैसा कि अगर आपके पीठ में पाया जाएगा तो पूरी पीठ में इसके इरप्शन पाए जाएंगे और जो है शोल्डर के भी आसपास पाया जा सकता है, ये कमर के दोनों हिस्सों में भी इसके इरप्शन जो है पाए जा सकते हैं। तीसरा जो टाइप्स होता है वो होता है पस्टुलर psoriasis. पस्टुलर psoriasis वो होता है कि अगर आपको psoriasis के सिम्टम्स हैं या इरप्शन है, उसमें अगर ऐसे दाने पड़ जाएं जिसमें पस आ रहा हो तो इसको हम लोग बोलते हैं पस्टुलर psoriasis. अब ये जो है इमरजेंसी की भी कंडीशन हो सकती है कि पेशेंट जो है बहुत ज़्यादा परेशान है, ईचिंग भी हो रही है और उसके साथ में जो है पस भी आ रहा है। एक टाइप होता है एरिथ्रोडर्मल psoriasis. जब आपको psoriasis पूरे लगभग शरीर में फैला हो, अबाउट 90% शरीर में अगर ये सिम्टम या ये इरप्शन अगर फैल जाता है तो इसको हम लोग बोलते हैं एरिथ्रोडर्मल psoriasis. एक होता है सेबोसोरियासिस। सेबोसोरियासिस क्या है कि दोस्तों एक बीमारी होती है सेबोरिक डर्मेटाइटिस, ये आपके स्कैल्प में होती है, सर पे होती है। तो जब अगर आपको सेबोरिक डर्मेटाइटिस भी हो जाए और साथ में psoriasis भी हो जाए तो इसको हम लोग बोलते हैं सेबोसोरियासिस। इसमें होता क्या है, इसमें भी इचिंग होती है, सर से जो है उसमें डैंड्रफ भी रहता है, जब आप खुजलाते हैं तो वहाँ पे खून भी आ सकता है, इसको हम लोग बोलते हैं सेबोसोरियासिस। दोस्तों ये रहा आ, psoriasis क्या होता है, इसके सिम्टम्स क्या-क्या हैं और क्या फैक्टर हैं जो इसके लिए जिम्मेदार होते हैं। और मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और अगर मेरे चैनल से आपको जो जानकारी मिल रही है आपके लिए यूज़फुल हो तो आप इसको जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं। और मैं जो नेक्स्ट वीडियो बना रहा हूँ इंशाल्लाह उसमें जो है psoriasis क्या मैनेजमेंट है, इसका क्या ट्रीटमेंट है, इसके बारे में मैं बात करूँगा। जब तक के लिए thank you.